नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube channel Lalit jyotish samadhan में आपका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, आप सभी भाई बहनों को नवरात्रि की बहुत बहुत शुभकामनाएं। आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं mata siddhidatri के बारे में। दोस्तों, जैसा कि नाम से ही स्पष्ट है, सिद्धिदात्री यानी कि सिद्धियों को प्रदान करने वाली। आज के वीडियो में हम ये बताएंगे कि किस दिन आपको ये प्रयोग करना है, क्या भोग देना है और किस प्रकार से करना है। देखिए, इस बार अप्रैल में ये प्रयोग करना है आपको 21 अप्रैल को। 21 अप्रैल 2021 को रात को 10 बजे के बाद। एक चीज़ मैं यहाँ बहुत अच्छे से आपको क्लियर कर दूं कि नवरात्रि की जो पूजा है वो रात में ज़्यादा शुभ फलदायी होती है। आप दिन में भले ही पूजा करें या ना करें, लेकिन रात्रि में पूजा ज़रूर करेंगे। जैसे कि नवरात्रि है, शिवरात्रि है, जन्माष्टमी है, ये त्योहारों की पूजा रात में करना ज़्यादा फलदायी रहता है। तो एक बात तो ये क्लियर हुई कि ये पूजा रात को 10 बजे के बाद करनी है। देखिए दोस्तों, जब भी कोई व्यक्ति किसी भी प्रकार के मंत्र का जाप करता है या किसी भी प्रकार के देवी देवता की पूजा करता है तो उसको एक उम्मीद ये होती है कि इस देवी देवता की कृपा मेरे ऊपर हो जाए, चाहे वो किसी भी रूप में हो। स्पष्ट शब्दों में अगर हम बात करें तो सिद्धि हम प्राप्त करना चाहते हैं, जिससे कि उस देवी देवता को हम जब भी याद करें किसी काम के लिए तो हमारा वो काम बन जाए और उसकी कृपा हमारे ऊपर आ जाए। तो एक चीज तो यहां ये समझिए कि मान लीजिए आप हनुमान जी के मंत्र का जाप कर रहे हैं बहुत लंबे समय से और आपको उनका अनुभव नहीं हो रहा, तो नवरात्रि में 21 अप्रैल को कम से कम 3 माला आप सिद्धिदात्री के मंत्र का जाप करेंगे, जो मैं वीडियो के अंत में आपको बता दूंगा कि मंत्र कौन सा आपको जाप करना है। और अगर आप रेगुलर बेसिस पे संकल्प करके किसी मंत्र की या किसी देवी देवता की सिद्धि प्राप्त करना चाह रहे हैं तो सिद्धिदात्री का जो मंत्र है उसकी एक माला आप शुरू में करेंगे। अगर आपने कोई गुरु बनाए हुए हैं तो गुरु मंत्र सबसे पहले होगा, ये चीज ध्यान रखें आप बहुत अच्छे से। और सिद्धिदात्री का जो मंत्र है वो एक माला जाप करना शुरू कर दें अपने जो भी आपका दैनिक जाप है उससे पहले, और माता सिद्धिदात्री से ये प्रार्थना करें कि हे माता, मैं इस मंत्र का जाप कर रहा हूं, मुझे इस मंत्र की सिद्धि देने में आप मेरे ऊपर कृपा करें। तो आप चाहे किसी भी देवी देवता की पूजा पाठ क्यों ना करते हो, सिद्धिदात्री का मंत्र पहले लगाने से उस मंत्र की जो सिद्धि होती है वो बहुत जल्दी होने की संभावना बन जाती है। एक चीज मैं यहां और बता दूं आपको कि इसमें भोग क्या देना है आपको। भोग में देखिए आप पेड़े का भोग लगा सकते हैं, बूंदी के लड्डू का भोग लगा सकते हैं, जो सीजनल फ्रूट चलते हैं उनका भोग लगा सकते हैं। कुछ भी आपको नहीं समझ आए तो एक बताशा लेंगे, उस पर एक लौंग का जोड़ा रखेंगे, एक इलायची का जोड़ा रखेंगे, इसका भोग लगा देंगे। साथ में एक गिलास में पानी भर के रखेंगे, वो भोग कंपलसरी है, हर पूजा पाठ में होता है, इसमें भी वो लगेगा ही लगेगा। आप माता सिद्धिदात्री की एक छोटी फोटो या मूर्ति अपने सामने रख सकते हैं। अगर आपको माता सिद्धिदात्री की फोटो या मूर्ति नहीं मिलती तो आप माता दुर्गा की फोटो रख सकते हैं, कोई परेशानी वाली बात बिल्कुल भी नहीं है। देखिए जो मंत्र है वो बताता हूं आपको मैं। मंत्र रहेगा या देवी सर्वभूतेषु मां सिद्धिदात्री रूपेण संस्थिता नमस्तस्यै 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 नमो नमः। तो इस मंत्र का आपको जाप करना है, लयबद्ध तरीके से करेंगे तो और भी अच्छा रहेगा। दोस्तों यहाँ एक आपको विशेष चीज़ बताता हूँ, ऐसे भाई बहन जो साधना के क्षेत्र में हैं या आना चाहते हैं या जो पूजा पाठ करते हैं और भगवान से कनेक्ट होना चाहते हैं, उनके लिए मैं एक चीज़ बता दूं। बहुत से लोग जब कोई मंत्र पढ़ते हैं तो उसका मतलब ढूंढने लग जाते हैं, इस शब्द का मतलब क्या है, इस शब्द का मतलब क्या है। मतलब समझिए, कोई बुराई नहीं है, मतलब समझने में कोई बुराई नहीं है। लेकिन यहाँ मैं एक चीज़ बताऊं आपको कि जब आप किसी भी मंत्र की जो धुन होती है उसके लयबद्ध तरीके से जब आप मिल जाते हैं, यानी कि आप कहीं भी खड़े हैं और आपके मन में वो मंत्र अपने आप चल रहा है, किसी आपके फेवरेट सॉन्ग की तरह अपने आप आपकी आत्मा को याद हो गया वो मंत्र, तो ये मंत्र जो है बहुत अद्भुत तरीके से काम करते हैं। तो ज़्यादा इनमें लॉजिक ना लगाते हुए इसकी लय में जुड़ने की कोशिश करिए, और आप जब आपकी आत्मा को ये याद हो जाएगा तो आप देखेंगे कि आप पे जब भी कोई संकट आएगा तो आपके मुंह से एक कोई मंत्र निकलेगा अपने आप, वो मंत्र आपका सिद्ध हो चुका होगा। जब आप सपने में होंगे और सपने में अचानक आपके मुंह से कोई पूरा मंत्र निकल जाए और आपको पूरे तरीके से याद भी रह जाए, वो मंत्र भी सिद्ध हुआ होता है, उसका भी आप प्रयोग करेंगे तो निश्चित तौर पे आपका सफल होगा ही होगा। तो दोस्तों, सिद्धिदात्री के मंत्र के बारे में हमने बात करी और तरीके के बारे में बात करी। दीपक आप सभी भाई बहन जलाते ही होंगे, जैसे कि तिल के तेल का या देसी घी का, वो जलाना ही जलाना है। आसन का प्रयोग आपको जरूर करना है, बिना आसन के पूजा नहीं होगी। दिशा पूर्व रहेगी इस प्रयोग को करते समय। तो दोस्तों, आज हमने ये इसके बारे में सारी बातें कर ली हैं। अंत में आप एक काम ज़रूर करेंगे जो आप सभी भाई बहन पहले से करते होंगे, जो कन्याएं होती हैं उनको ज़रूर जिमाना है और अपनी श्रद्धा अनुसार उनको जो भी आप खाना खिलाना चाहें या भेंट करना चाहें वो ज़रूर करें। दोस्तों, आजकल जो है काफ़ी बच्चे खाना नहीं खा पाते या कोरोना काल के चलते हुए घर में कन्याएं नहीं आ पाती। अगर आप भी इस प्रकार की समस्या से जूझ रहे हैं तो ऐसे में आप क्या कर सकते हैं, माता के लिए जो भोग लगेगा वो वही लगेगा जैसे कि आ, चने बनते हैं काले वाले, पूड़ी बनती है, हलवा बनता है, इसका आप भोग लगा दें। और अगर आपको लगता है बच्चे नहीं खाना चाहें तो या तो उन्हें थोड़ा थोड़ा दें या जो बच्चों के मन के पसंद की चीज़ है वो लेके आएँ और वो उन्हें दे दें। माता को भोग इस चीज़ का लगाएं और जो बच्चों के पसंद की चीज़ है वो उन्हें दे दें। इस प्रकार से आपकी दोनों चीज़ें पूरी हो जाएंगी, क्योंकि पूजा पाठ के मामले में काल के अनुसार अगर आप नहीं बदल पाते तो चीज़ें आपके अनुसार फिर नहीं रह पाती। तो दोस्तों, इस वीडियो में वीडियो में हमने सारे ही इम्पोर्टेंट चीज़ें कवर करने की कोशिश करी है। अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो वीडियो को लाइक करें और शेयर करें और Lalit jyotish samadhan को सब्सक्राइब करें। चलिए दोस्तों, इसी के साथ मैं आप सभी से विदा लेना चाहूँगा। तब तक के लिए जय श्री राम।